एक मर्तबा हजरत उमर रजी अल्लाहु अन्हु मक्का मुकर्मा से लोट कर मदीना की तरफ आ रहे थे रास्ते में रात हो गई तो वही पड़ाव डाला आप खुले मैदान में सोए हुए थे अचानक आपकी आख खुली तो देखा कि आस्मान पर चौदहवी का चाद नूर परसा रहा था जब हजरत उमर रजी अल्लाहु अन्हु ने आस्मान के चान्द को देखा तो उन्हें बेखतियार मदीने का चान्द यादा गया नभी अकरम सलललाहु अलैही वसल्लम का ख्याल आते ही उठ बैठे उस वक्त तनहाई थी ठंडी हवा चल रही थी आस्मान से नूर बरस रहा था कुभूलियत दूआ का मौका महसूस हो रहा था उस वक्त हजरत उमर रजी अल्लाहु अन्हु ने अल्लाह रबुलिजजद के सामने अपने दिल का रास खोला और अपने दिल की तमन्ना यू बयान की ए अल्लाह मुझे अपने रास्ते में शहादत अता फर्माईए और मेरी कबर महबूब सलललाहु अलैहिवसलम के शहर में बना दीजिए अब हजर्त उमर रजी अल्लाहु अन्हुने तो इतना ही मांगा था कि उनको शहादत तो किसी जगह अब ही मिल सकती थी चाहे पहाड की चोटी पर मिलती चाहे किसी मैदान में मिलती मगर अल्लाह ताला कदरदान है अल्लाह ताला ने उनकी तमन्ना को पूरा किया मगर किस अंदाज में किया कि हजर्त उमर रजी अल्लाहु अन्हु बावजु है मुसल्ले नब्वी पर खड़े हैं कुरान पाक की तिलावत कर रहे हैं इस कुर्ब व एहसान की कैफियत में अल्लाह रब्गुलिस्त ने हजरत उमर रजी अल्लाहु अन्हों को शहादत अता फर्मा दी वह स्थमा उसी वक्त लगा था मुसल्ले नब्वी पर शहादत का मर्तबा अता फर्मा देना अल्लाह की तरफ से कदरदानी नहीं तो और क्या है उन्होंने तो सिर्फ शहादत मांगी थी मगर उनकी उम्मीद से बढ़कर उनके साथ खैर का मामला किया गया उन्होंने दूसरी दूआ यह मांगी थी एर अल्लाह मेरी कबर अपने महबूब सल्ललाहु अल्यही वसल्म के शहर में बना देना अगर कबर जननत वल्बकी में बन जाती तो तब भी दूआ पूरी हो जाती मगर अल्लाह ताला कदरदान है अल्लाह ताला ने उनकी कबर के लिए कहा जगह अता फर्माई अल्लाह ताला ने उन्हें रियाजुल जन्नत में और महबूब सलललाहु अलैही वसल्लम के कदमों में दफन होने की जगह अता फर्मादी अल्लाह रब्बुलिज्द की तरफ से उनकी यह कदरदानी थी मजीद और वीडियो देखने के लिए चैनल सब्सक्राइब जरूर करें खुदा हाफिज झाल झाल